नमस्ते, मैं चंद्रशेखर, आप सभी को मैं अपने चैनल Diligent Academy में स्वागत करता हूं। हम लोग alligation स्टार्ट किए थे जिसमें हम लोग का दो क्लास हो चुका है, आज हम लोग का तीसरा क्लास है। पिछले दो क्लास में हम लोग बहुत सारे बेहतरीन क्वेश्चन में alligation लगाना सीखे थे। आज के क्लास में हम लोग कुछ और भी बेहतरीन क्वेश्चन में alligation लगाना सीखेंगे। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया कि शुद्ध दूध का मूल्य छप्पन रुपये प्रति लीटर है। साठ लीटर दूध में कुछ पानी मिला दिया जाता है जिससे उसका मूल्य बत्तीस रुपये प्रति लीटर हो जाता है, तो उस मिश्रण में पानी की मात्रा ज्ञात करें। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ कि हमारे पास साठ लीटर दूध है और उस दूध का जो रेट है वो छप्पन छप्पन रुपये प्रति लीटर है। हम उस दूध में क्या कर रहे हैं, पानी ऐड कर रहे हैं। पानी ऐड करने के बाद हम हमारा जो वो मिक्सचर बन के आ जा रहा है, मिक्सचर कैसे हो जा रहा है, बत्तीस रुपये प्रति लीटर। तो हमें क्या निकालना है कि हम जितना पानी ऐड कर रहे हैं पानी का मात्रा हमें निकालना है। देखिए हम यहाँ alligation लगाएंगे। हमारा क्या दिया हुआ है, दूध दिया हुआ है, हम इसमें क्या ऐड कर रहे हैं, पानी ऐड कर रहे हैं। देखिए हमारा जो दूध का रेट दिया हुआ है, रेट क्या है, छप्पन रुपये प्रति लीटर है। दूध कितना है, छप्पन रुपये प्रति लीटर है। और जब हम उसमें पानी ऐड कर रहे हैं तो हमारा जो मिक्सचर है, मिक्सचर कैसे हो जा रहा है, बत्तीस रुपये प्रति लीटर हो जा रहा है। और जो हम उसमें पानी ऐड कर रहे हैं, पानी का तो हमारा कोई रेट नहीं लगेगा, यानी पानी जो होगा वो जीरो रुपये प्रति लीटर होगा। अब हम यहाँ alligation लगाएंगे, हम यहाँ alligation लगाएंगे, जो हमारा नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, दूध और पानी के मात्रा का रेशियो निकल के आएगा। क्योंकि हमें यहाँ क्या दिया हुआ है, छप्पन रुपये प्रति लीटर, बटे में क्या है, लीटर है, तो जो नीचे आएगा, नीचे क्या आएगा, दूध और पानी के मात्रा का रेशियो आएगा। अब हम यहाँ से बत्तीस में से जीरो माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा बत्तीस, और छप्पन में से छप्पन में से हम बत्तीस को माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौबीस। हम इसे काटेंगे, आठ से कटेगा ये चार बार में, ये कट जाएगा तीन बार में। अब हमारा रेशियो यहाँ निकल के आ गया, मिल्क is to water का जो रेशियो है, रेशियो कितना निकल के आ गया, फोर is to three. अब देखिए दूध और पानी के मात्रा का हमारा रेशियो निकल के आ गया, और हमें क्वेश्चन में दूध का मात्रा दिया हुआ है, कितना है दूध, साठ लीटर दूध है, यानी इस चार यूनिट का वैल्यू हमें दिया हुआ है साठ साठ रुपया। इस चार यूनिट का जो वैल्यू है वो कितना है, साठ लीटर है। चार यूनिट का वैल्यू कितना दिया हुआ है, साठ लीटर। हमें क्या निकालना है, पानी का मात्रा, यानी हमें इस तीन यूनिट का वैल्यू निकालना है। देखिए चार यूनिट साठ लीटर के बराबर है तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, हम साठ में चार से भाग देंगे यानी पंद्रह के बराबर, तो यहाँ से हमारा तीन यूनिट का निकल के आ जाएगा। हम तीन में पंद्रह से गुना करेंगे यानी तीन यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, पैंतीस पैंतालीस लीटर के बराबर।
किसके बराबर हो जाएगा? 45 लीटर के बराबर। यानी मिक्सचर के अंदर जो पानी का मात्रा है, पानी कितना है? 45 लीटर है। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि शुद्ध दूध का मूल्य छप्पन रुपये प्रति लीटर है। 60 लीटर दूध में कुछ पानी मिला दिया जाता है जिससे उसका मूल्य बत्तीस रुपये प्रति लीटर हो जाता है। तो उस मिश्रण में पानी का मात्रा कितनी है? हमें क्या निकालना है? पानी की मात्रा निकालना है। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि हमारे पास 60 लीटर दूध है, उस दूध का जो रेट है छप्पन रुपये प्रति लीटर है। हम उस दूध में क्या कर रहे हैं? कुछ पानी ऐड कर रहे हैं। पानी ऐड करने के बाद जो मिश्रण हमारा बन रहा है, मिश्रण हो रहा है बत्तीस रुपये प्रति लीटर। तो हमें जो निकालना है, हमारे पास दूध कितना है? साठ लीटर। हमें क्या निकालना है कि उस साठ लीटर में हम कितना पानी ऐड कर रहे हैं जिसके कारण उसका मूल्य कितना हो जा रहा है? बत्तीस रुपये प्रति लीटर। तो हमें उस पानी का मात्रा निकालना है। हम यहाँ क्या करेंगे? alligation लगाएंगे। हमारा जो दूध है, दूध कैसे है? छप्पन रुपये प्रति लीटर, और हम इसमें पानी जब ऐड कर रहे हैं तो हमारा मिक्सचर कैसे हो जा रहा है? बत्तीस रुपये प्रति लीटर। जो हम इसमें पानी ऐड कर रहे होंगे, पानी का तो हमारा मूल्य नहीं लगेगा, यानी पानी हो जाएगा जीरो रुपये प्रति लीटर। यहाँ हम alligation लगाएंगे तो जो हमारा नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा? दूध और पानी का मात्रा का, क्योंकि ये हमारा क्या है? छप्पन रुपये प्रति लीटर है, यानी बटे में क्या है? लीटर है। यानी जो नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो क्या होगा? दूध और पानी का मात्रा का। यहाँ से हमारा रेशियो क्या निकल के आएगा? फोर इस टू थ्री, यानी दूध और पानी का रेशियो हमारा पता चल गया four is to three, four is to three है। अब देखिए हमें दूध का, दूध का मात्रा दिया हुआ है, दूध का मात्रा कितना है? साठ लीटर, यानी इस चार यूनिट का वैल्यू दिया हुआ है हमें साठ लीटर। हमें क्या निकालना है? इस तीन यूनिट का। देखिए चार यूनिट साठ लीटर के बराबर है, तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा? पंद्रह लीटर के बराबर। तो यहाँ से हमारा तीन यूनिट निकल के आ जाएगा किसके बराबर? पैंतालीस लीटर के बराबर। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया हुआ है कि दो बर्तन में दूध और पानी क्रमशः नाइन इस टू वन तथा टू इस टू थ्री के अनुपात में है। दोनों बर्तन में से कितने भाग निकालकर एक अन्य बर्तन में मिला दिया जाए जिससे कि उस बर्तन में दूध और पानी का अनुपात सेवन इस टू थ्री हो जाए। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? हमें क्वेश्चन में दो बर्तन दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दो बर्तन दिया हुआ है, दोनों बर्तन में हमें दूध और पानी का रेशियो दिया हुआ है। पहले बर्तन में हमारा दूध और पानी का रेशियो क्या है? नाइन इस टू वन है। जो दूसरा बर्तन है हमारा, उसमें दूध और पानी का रेशियो कितना है? टू इस टू थ्री है। और हमें क्वेश्चन में बोल रहा है कि इन दोनों बर्तन से हम मिश्रण लेके एक तीसरे बर्तन में मिला रहे हैं, जहां तीसरे बर्तन में हमारा दूध और पानी का रेशियो, रेशियो कितना हो जा रहा है? सेवन इस टू थ्री हो जा रहा है। तो हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि इन दोनों बर्तन से हम जो मिश्रण लेंगे वो हम मिश्रण को किस अनुपात में लें कि जो हमारा दूध और पानी का रेशियो क्या हो जाए, थ्री, सेवन इस टू थ्री हो जाए। तो हम यहाँ alligation लगाएंगे और हम alligation या तो हम तीनों जगह से दूध लेके लगाएंगे या हम तीनों जगह से पानी लेके लगाएंगे। देखिए जो हमारा पहला बर्तन है, जो हमारा पहला बर्तन है उसमें दूध कितना है? नौ यूनिट।
और पहले बर्तन का टोटल जो मात्रा है, टोटल क्षमता है वो कितना है, नौ यूनिट दूध और एक यूनिट पानी, यानी दस यूनिट, यानी दूध कितना है, नौ है, कितने में से, दस में से। जो हमारा दूसरा बर्तन है, जो दूसरा बर्तन है उसमें दूध कितना है, दो यूनिट है और पानी तीन यूनिट, यानी टोटल कितना है, पाँच यूनिट। पाँच यूनिट में से दो यूनिट क्या है, दूध है। और जो हमारा मिश्रण बन के आना चाहिए, जो हमारा मिश्रण बन के आना चाहिए उसमें दूध कितना होना चाहिए, सात, और पानी कितना होना चाहिए, तीन, यानी ओवर कितना, ओवरऑल कितना होना चाहिए, दस। दस में से सात जो है दूध होना चाहिए। अब देखिए हम यहाँ alligation लगाएंगे, तीनों को लेकर हम alligation लगाएंगे, वहां से हमारा वो रेशियो निकल के आ जाएगा। हम अगर यहाँ से नौ बटा दस और दो बटा पाँच ऐसे माइनस करेंगे तो हमें थोड़ा माइनस करने में दिक्कत होगा। तो ये जो बटा में हमारा है इसे हटाने के लिए हम क्या करेंगे, यानी दस, पाँच और दस का हम एलसीएम लेंगे और एलसीएम से गुणा करेंगे। दस, पाँच और दस का एलसीएम क्या हो जाएगा, दस, पाँच और दस का एलसीएम हमारा दस हो जाएगा, यानी हम यहाँ गुणा कर देंगे, दस से गुणा कर देंगे, हम यहाँ जो है दस से गुणा कर देंगे। देखिए यहाँ से दस से दस कट जाएगा, यहाँ से भी दस से दस कट जाएगा, हम इस पाँच से दस को काटेंगे दो बार में जाएगा, यानी हमारा जो रेशियो आ यहाँ से आ जाएगा दूध का मात्रा, दूध कितना हो जाएगा, यहाँ नौ यूनिट, यहाँ कितना हो गया चार यूनिट, और यहाँ कितना हो गया सात यूनिट। अब हम यहाँ alligation लगाएंगे। पहले बर्तन में कितना है, नौ है, दूसरे बर्तन में कितना है, चार है, और हमारा बन के कितना आना चाहिए, सात। हम यहाँ alligation लगाएंगे। देखिए हम सात में से चार को माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, तीन, और नौ में से सात को माइनस करेंगे कितना हो जाएगा, दो। जो हमारा रेशियो निकल के आया, रेशियो क्या निकल के आया, थ्री is to to, यानी पहले और दूसरे बर्तन से, यानी पहले बर्तन से अगर हम तीन यूनिट लेंगे mixture तो हमें दूसरे बर्तन से कितना लेना पड़ेगा, दो यूनिट, तब जाके हमारा जो तीसरे बर्तन में दूध और पानी का mixture बन के आएगा उसमें क्या होगा, सेवन इज टू थ्री का रेशियो बन जाएगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। दो बर्तन में दूध और पानी क्रमशः नाइन इज टू वन तथा टू इज टू थ्री के अनुपात में है। दोनों बर्तन में से कितने भाग निकालकर एक अन्य बर्तन में मिला दिया जाए जिससे कि उस बर्तन में दूध और पानी का अनुपात सेवन इज टू थ्री हो जाए। देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है, हमें दो बर्तन दिया हुआ है, दोनों बर्तन में हमें दूध और पानी का रेशियो दिया हुआ है। पहले बर्तन में हमारा दूध और पानी का रेशियो कितना है, नाइन इज टू वन है, और दूसरे बर्तन में दूध और पानी का रेशियो कितना है, टू इज टू थ्री है। और इन दोनों बर्तन से हमें क्वेश्चन में बोल रहा है कि इन दोनों बर्तन से हम किस अनुपात में mixture को निकालें, यानी कितने कितने भाग हम mixture को निकाल के और एक अन्य बर्तन में मिलाएं जिससे वहां दूध और पानी का रेशियो सेवन इज टू थ्री हो जाए।
तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम यहाँ वो रेशियो निकालने के लिए alligation लगाएंगे। हम यहाँ तो alligation तीनों जगह से दूध लेके लगा सकते हैं या हम तीनों जगह से पानी लेके alligation लगा सकते हैं। अब देखिए पहले बर्तन में दूध कितना है, नौ यूनिट, और पहले बर्तन की क्षमता कितना है, नौ यूनिट दूध है और एक यूनिट पानी है, यानी क्षमता कितना है दस यूनिट। दस में से कितना है, नौ दूध है, यानी नौ बटा दस दूध हो गया। दूसरे बर्तन में दूध कितना है, दो यूनिट, और पानी कितना है, तीन यूनिट, यानी क्षमता कितना हो गया, पाँच यूनिट। पाँच यूनिट क्षमता हो गया, उसमें से दूध कितना है दो, यानी दूध कितना हो जाएगा दो बटा पाँच। और जो हमारा फाइनल बन के आना चाहिए उसमें दूध कितना है सात यूनिट, पानी कितना है तीन यूनिट, यानी क्षमता कितना हो गया दस यूनिट, उसमें से हमारा दूध कितना निकल के आना चाहिए सात, यानी सात बटा दस हो जाएगा यहाँ दूध। अब देखिए जो हमारा बट्टे में है, बट्टे में हम इस बट्टे को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, दस, पाँच और दस का हम एलसीएम लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ alligation निकालना है। अगर हमारा बट्टे में ना रह के एक नॉर्मल डिजिट में नंबर रहे तो वहाँ हमें माइनस करने में आसानी होगा। तो यहाँ हम एलसीएम से गुना करेंगे, हमारा क्या निकल के आ गया, पहले बर्तन का नौ यूनिट, दूसरे बर्तन का चार यूनिट, और हमारा फाइनल कितना होना चाहिए सात यूनिट। अब हम यहाँ alligation लगाएंगे, हमारा रेशियो क्या निकल के आ गया थ्री इज टू टू, यानी पहले बर्तन का अगर हम तीन लीटर mixture लेंगे तो दूसरे बर्तन का हमें कितना लेना पड़ेगा दो लीटर। हम इस अनुपात में लेके किसी अन्य बर्तन में मिलाएंगे तो वहाँ हमारा दूध और पानी का रेशियो सेवन इज टू थ्री हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि चालीस रुपए पर केजी के चावल में साठ रुपए पर केजी वाले चावल को मिलाया जाता है, वह मिश्रण को छियालीस रुपए पर केजी के दर से बेचा जाता है, तो बताएं किस अनुपात में मिलाया गया था। देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ हम यहाँ alligation लगाएंगे। देखिए हमें जो है चालीस रुपये पर केजी के दर से चावल दिया हुआ है, दूसरा चावल जो है वो साठ रुपये पर केजी के दर से है, और हम इन दोनों को मिला के जो बेच रहे हैं, कैसे बेच रहे हैं, छियालीस रुपये पर केजी। तो हमसे क्या पूछ रहा है, इन दोनों चावल को हम किस अनुपात में मिलाए होंगे। तो हम यहाँ से alligation निकालेंगे, हम साठ में से छियालीस माइनस करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, और हम छियालीस में से चालीस माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा छः हो जाएगा। यानी यहाँ से हमारा रेशियो निकल के आ जाएगा, हम इसे दो से काटेंगे सेवन इज टू थ्री, यानी पहले किस्म जो चालीस रुपये पर के जी होगा उस पर उस वाले चावल को अगर सात के जी लेंगे तो जो साठ रुपये पर के जी चावल होगा उसका हमें कितना लेना पड़ेगा तीन के जी, तब जाके हमारा दस के जी का जो mixture बनेगा उसे हम क्या बेच पाएंगे, छियालीस रुपये पर के जी बेच पाएंगे। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि चालीस रुपये पर के जी वाले चावल में साठ रुपये पर के जी वाले चावल को मिलाया जाता है, वह मिश्रण को छियालीस रुपये पर के जी के दर से बेचा जाता है, तो बताएं किस अनुपात में मिलाया गया था।
हमें क्या निकालना है, दोनों प्रकार के चावल के मात्रा का कि हम किस अनुपात में मिलाए होंगे। देखिए हमें जो है दिया हुआ है कि चालीस रुपये पर केजी का एक चावल है और दूसरा जो चावल है साठ रुपये पर केजी के चावल है। और जब हम मिश्रण दोनों को मिला रहे हैं, हमें जो है दोनों को मिलाना है, मिला के जब हम मिश्रण को छियालीस रुपये पर केजी बेच रहे हैं तो हमें क्या निकालना है कि हम इन दोनों चावल को किस रेशियो में मिलाए होंगे, यानी पहले प्रकार का चावल हम कितना केजी लिए होंगे, दूसरे प्रकार का चावल हम कितना केजी लिए होंगे। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, alligation लगाएंगे। साठ में से छियालीस माइनस करेंगे ये कितना हो जाएगा चौदह, और छियालीस में से चालीस माइनस करेंगे कितना हो जाएगा छः। हम यहाँ दो से काटेंगे, ये निकल के आ गया सेवन इस टू थ्री। यानी पहले प्रकार जो चालीस रुपये पर के जी होगा, अगर उसका हम सात के जी लेंगे तो जो दूसरा प्रकार है साठ रुपये पर के जी, उसका हमें कितना लेना पड़ेगा, तीन के जी लेना पड़ेगा। हमारा रेशियो क्या निकल के आ गया सेवन इस टू थ्री। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ है कि तीन सौ दस रुपये पर केजी वाले वस्तु को तीन सौ साठ रुपये पर केजी वाले वस्तु के साथ मिलाकर तीन सौ पच्चीस रुपये पर केजी के भाव से बेचा जाता है। तो बताएं पहले वाले वस्तु के बयालीस केजी में दूसरे वाले वस्तु की कितनी मात्रा मिलाई गई है। हमें क्या निकालना है, हमें जो पहले वाले वस्तु जो तीन सौ दस रुपये पर केजी है उसका हमें मात्रा दिया हुआ है बयालीस केजी। तो हमसे पूछ रहा है कि जो तीन सौ साठ रुपये पर केजी वाले वस्तु है उसकी कितनी मात्रा मिलाई गई हो कि जिससे हम मिश्रण को तीन सौ पच्चीस रुपये पर केजी के भाव से बेच रहे हैं। तो देखिए हम यहाँ alligation लगाएंगे। पहला जो वस्तु है वो कैसे तीन सौ दस रुपये पर केजी, दूसरा वस्तु है तीन सौ साठ रुपये पर केजी, और हम इन दोनों को मिला के कैसे बेच रहे हैं तीन सौ पच्चीस रुपये पर केजी। हम यहाँ alligation लगाएंगे, जो हमारा रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, हमें रेशियो मात्रा का निकल के आएगा। यानी यहाँ क्या है तीन सौ दस रुपये पर केजी, यानी बट्टे में क्या है केजी है, तो जो हमारा नीचे आएगा वो क्या निकल के आएगा वजन, यानी मात्रा का हमारा रेशियो निकल के आएगा। अब हम तीन सौ साठ में से अगर तीन सौ पच्चीस माइनस करेंगे ये कितना हो जाएगा पैंतीस, और तीन सौ पच्चीस में से तीन सौ दस माइनस करेंगे ये हमारा कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पंद्रह। हम इसे काटेंगे पाँच से, ये जाएगा सात बार में, ये जाएगा तीन बार में। अब देखिए हमें पहले वाले वस्तु का मात्रा दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, हमारा रेशियो क्या निकल के आएगा सेवन इज टू थ्री। पहले वाले वस्तु का हमारा यहाँ कितना निकल के आएगा सेवन यूनिट, तो दूसरा वाला वस्तु कितना होना चाहिए तीन यूनिट। अब पहले वाले वस्तु का हमें मात्रा दिया हुआ है, मात्रा कितना दिया हुआ है क्वेश्चन में बयालीस केजी, यानी इस सात यूनिट का जो है वो कितना है बयालीस केजी है। सात यूनिट का जो वैल्यू है वो बयालीस केजी है। तो हमसे क्या पूछ रहा है कि जो दूसरी वाली वस्तु है उसका मात्रा कितना होगा। सात यूनिट बयालीस केजी के बराबर है तो एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा छः केजी के, तो यहां से हमारा तीन यूनिट किसके बराबर हो जाएगा अट्ठारह केजी के।
हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, अट्ठारह के जी। यानी पहले वाले वस्तु का बयालीस के जी होगा तो उसमें हम दूसरे वाले वस्तु कितना मिलाएंगे, अट्ठारह के जी। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया कि तीन सौ दस रुपये पर केजी वाले वस्तु को तीन सौ साठ रुपये पर केजी वाले वस्तु के साथ मिलाकर तीन सौ पच्चीस रुपये पर केजी के भाव से बेचा जाता है। तो बताएं पहले वाले वस्तु के बयालीस केजी में दूसरे वाले वस्तु की कितनी मात्रा मिलाई गई है। हमें क्वेश्चन में दो प्रकार के वस्तु दिया हुआ है। पहले प्रकार का वस्तु का जो रेट है तीन सौ दस रुपये पर केजी है और दूसरे प्रकार का रेट क्या है, तीन सौ साठ रुपये पर केजी। इन दोनों को मिला के हम तीन सौ पच्चीस रुपये पर केजी के हिसाब से बेच रहे हैं। तो हम यहाँ alligation जो लगाएंगे और नीच-, नीचे हमारा रेशियो निकल के आएगा। हम यहाँ alligation लगाएंगे, जो नीचे हमारा रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, रेशियो हमारा जो निकल के आएगा, रेशियो वजन का निकल के आएगा। अब देखिए हम तीन सौ साठ में से तीन सौ पच्चीस माइनस करेंगे, हमारा कितना हो जाएगा, ती-, अ, पैंतीस हो जाएगा। और तीन सौ पच्चीस में से तीन सौ दस माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। और ये हमारा रेशियो किसका निकल के आया, वजन का, क्योंकि हमें क्या दिया हुआ है, तीन सौ दस रुपये पर के जी, बटे में क्या है, केजी है, यानी जो नीचे रहेगा वही हमारा नीचे निकल के आएगा। हमारा रेशियो किसका निकल के आ गया, वजन का रेशियो निकल के आ गया। रेशियो क्या है, सेवन इस टू थ्री है। अब देखिए हमें पहले प्रकार का वस्तु दिया हुआ है कितना है, बयालीस के जी है, यानी इस सात यूनिट का हमें वैल्यू पता है कि बयालीस के जी है, यानी एक यूनिट का वैल्यू हमारा यहाँ से निकल के आ जाएगा। एक यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, छः के जी के बराबर। हमें क्या निकालना है, दूसरे प्रकार की वस्तु हम कितना मिला रहे हैं, यानी इस तीन यूनिट का वैल्यू हमें चाहिए। एक यूनिट छः के जी है तो तीन यूनिट किसके बराबर हो जाएगा, अट्ठारह के जी। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, अट्ठारह के जी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि चालीस रुपए पर केजी वाले चावल को सत्तर रुपए पर केजी वाले चावल में मिलाकर चौवन रुपए पर केजी के भाव से बेचा जाता है, जिससे बीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो बताएं किस अनुपात में मिलाया गया है। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि चालीस रुपये पर केजी और सत्तर रुपये पर केजी वाले चावल को हम किस अनुपात में मिलाएं कि जिससे हम चौवन रुपये पर केजी के भाव से बेचे तो हमें बीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो। अब ये देखिए जो चौवन रुपये पर केजी के हिसाब से बेच रहे हैं तो हमें क्या हो रहा है, बीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है। और ये जो बयालीस रुपये, चालीस रुपये पर केजी और सत्तर रुपये पर केजी दिया हुआ है, ये हमारा क्या है, ये हमारा लागत मूल्य है, यानी सीपी है। तो हम जब भी alligation लगाएंगे, जब भी alligation लगाएंगे, या तो हमें सब जगह मार्क प्राइस दिया हो, या हमें सभी जगह सीपी दिया हो, या हमें सभी जगह क्या दिया हो, एसपी दिया हो। तो ये दो जगह हमारा जो है सीपी है और एक क्या है, एसपी है, यानी चौवन रुपये पर केजी बेचने पे हमें क्या हो रहा है, बीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है। तो हम यहाँ क्या निकालेंगे, यहाँ हम सबसे पहले सीपी निकालेंगे। देखिए हमें कितना का प्रॉफिट हो रहा है, हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। कितना का प्रॉफिट हो रहा है, बीस परसेंट का। हम बीस परसेंट को अगर फ्रैक्शन में लिखेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक बटा पाँच हो जाएगा। यानी कोई वस्तु हम पाँच का खरीद के कितने में बेच रहे हैं, एक का प्रॉफिट ले रहे हैं, यानी छः में बेच रहे हैं। अब इस छः का जो है ये हमारा कितना, इस छः यूनिट का वैल्यू कितना दिया है, चौवन रुपया। इस छः का जो वैल्यू है वो चौवन रुपया, चौवन रुपया पर के जी है।
तो यहाँ से हमारा इस पाँच यूनिट का वैल्यू निकल के आ जाएगा। हम छः में कितना से गुना करेंगे कि हमारा चौवन आएगा, यानी नौ से हमें गुना करना पड़ेगा, तो हम इसे पाँच यूनिट में भी नौ से गुना करना पड़ेगा, यानी हो जाएगा पैंतालीस रुपये पर के जी। हमारा सीपी कितना हो गया पैंतालीस रुपये पर के जी। एसपी हम कितना ले रहे हैं चौवन रुपये पर के जी, जिससे हमें क्या हो रहा था बीस परसेंट का प्रॉफिट। अब देखिए हमारा यहाँ भी सीपी निकल के आ गया, यहाँ चालीस रुपये पर के जी है पहले वाले चावल का सीपी, दूसरे वाले चावल का सीपी क्या है सत्तर रुपये पर के जी। अब यहाँ से हम alligation लगाएंगे तो हमारा जो है चावल के अनुपात निकल के आ जाएगा कि हम किस अनुपात में मिला रहे हैं। तो हमारा पहले वाला चावल क्या है चालीस रुपये पर के जी और दूसरे वाला चावल क्या है सत्तर रुपये पर के जी, और हमारा जो मिक्सचर बिक रहा है उसका सीपी कितना लग रहा है हमारा पैंतालीस रुपये पर के जी। हम यहाँ जो रेशियो लेंगे, जो हमारा नीचे रेशियो निकल के आएगा, रेशियो किसका निकल के आएगा, वजन का रेशियो निकल के आएगा, क्योंकि ये हमारा क्या दिया हुआ चालीस रुपये पर के जी, बट्टे में क्या है केजी है, यानी नीचे हमारा क्या आएगा वजन का हमारा रेशियो निकल के आएगा। अब हम सत्तर में से पैंतालीस माइनस करेंगे, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, और इस चालीस में से, इस पैंतालीस में से हम चालीस माइनस करेंगे, ये हमारा कितना हो जाएगा पाँच। हम इसे पाँच से काटेंगे, ये हमारा हो गया फाइव इज टू वन। यानी अगर हम चालीस रुपये पर के जी वाले चावल का अगर पाँच के जी लेंगे तो सत्तर रुपये पर के जी वाले चावल का कितना मिलाना पड़ेगा, एक के जी मिलाना पड़ेगा। तब जाके हम उस मिक्सचर को अगर चौवन रुपये पर के जी बेचेंगे तो हमें बीस परसेंट का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। हमें क्वेश्चन में दिया कि चालीस रुपये पर के जी वाले चावल को सत्तर रुपये पर के जी वाले चावल में मिलाकर चौवन रुपये पर के जी के भाव से बेचा जाता है, जिससे बीस प्रतिशत का लाभ होता है। तो बताएं किस अनुपात में मिलाया गया है। हमें क्या निकालना है कि पहले वाले चावल और दूसरे वाले चावल जो चालीस रुपये पर के जी है और जो सत्तर रुपये पर के जी है, इन दोनों को हम किस रेशियो में मिलाएं कि जिससे हम चौवन रुपये पर के जी के हिसाब से अगर बेचें मिक्सचर को तो हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो। तो देखिए हमें alligation लगाना पड़ेगा। यहाँ हमें alligation कभी भी या तो मार्क प्राइस, तीनों जगह हमारा मार्क प्राइस हो, या तीनों जगह हमारा सीपी हो, या तीनों जगह हमारा एसपी हो। देखिए दो जगह हमारा क्या है, पहले वाले चावल का कॉस्ट प्राइस है, दूसरे वाले भी चावल का कॉस्ट प्राइस है, और जो हम बेच रहे हैं मिक्सचर को जो बेच रहे हैं ये हमारा क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो यहाँ भी हमें, यहाँ भी क्या निकालना पड़ेगा, हमारे सीपी निकालना पड़ेगा। अब देखिए हमें प्रॉफिट कितना हो रहा था, चौवन रुपये में बेच रहे थे तो हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था। चौवन रुपये में बेच रहे थे तो हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था। बीस परसेंट को अगर हम फ्रैक्शन में लिखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा एक बटा पाँच, यानी किसी वस्तु को हम पाँच में खरीद के एक का प्रॉफिट लेके कितने में बेच रहे हैं, छः में बेच रहे हैं। इस छः यूनिट का हमारा वैल्यू कितना है चौवन रुपये पर के जी, तो यहाँ से हमारा पाँच यूनिट का वैल्यू निकल के आ गया। छः में अगर हम नौ से गुना करेंगे तो हमारा चौवन होगा, तो हमें पैंता-, पाँच में भी नौ से गुना करना पड़ेगा, यानी हमारा जो सीपी निकल के आ गया मिक्सचर का पैंतालीस रुपये पर के जी। अब देखिए पहले वाले चावल का सीपी, दूसरे वाले चावल का सीपी और मिक्सचर का हमारा सीपी, यहाँ से हम alligation लगाएंगे, हमारा रेशियो निकल के आएगा। ये रेशियो किसका निकल के आएगा, वजन का रेशियो, क्योंकि हमें क्या दिया हुआ है चालीस रुपये पर केजी, यहाँ बट्टे में क्या है केजी है, तो जो हमारा नीचे रहेगा वही हमारा रेशियो में निकल के आएगा। यानी हमारा रेशियो में किसका निकल के आ गया, वजन का रेशियो निकल के आ गया। यानी पहले वाले चावल का अगर हम पाँच के जी लेंगे तो दूसरे वाले चावल का हमें एक के जी लेना पड़ेगा, तब जाके हम मिक्सचर को चौवन रुपये पर के जी बेचेंगे तो हमें बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।